कृपा करें।
बहुत बहुत धन्यवाद अरुण। अरुण जी ने हमारे जितने भी युवा किसान और मेरे विभाग के जितने भी वरिष्ठ सहयोगी और विभाग के जितने भी हमारे फील्ड के कर्मचारी अधिकारी जो सहारनपुर मंडल से संबंधित रखते हैं वो आज जुड़े हुए हैं। हम आप सबका स्वागत करते हैं, खास करके जो हमारे युवा किसान इस कार्यक्रम में जुड़े हैं। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य ये है कि मेरे जो तीस साल का अनुभव रहा है कि बहुत सारे किसान के बच्चे या किसानों के बच्चे अपने खेती को बेच करके शासन या किसी प्राइवेट सेक्टर में, निजी क्षेत्र में छोटी मोटी नौकरी के लिए वो लोग दौड़ते रहते हैं और अपना जो घर का पूंजी है, जिसको हम फैमिली सिल्वर अंग्रेजी में बोलते हैं कि घर का एक गहने जो होते हैं, आपका जो खेती है वो आपके घर के गहने हैं, उसको बेच करके वो शहर की तरफ निकल पड़ते हैं। ये एक स्वस्थ न सोच है न परंपरा है। आ, हम सब लोग मिट्टी से जुड़े रहते हैं या जहाँ पर भी हमारी पैदाइश होती है, जिस घर में हमारी पैदाइश होती है, उसको हम एक इमोशनल उसके साथ हमारा अटैचमेंट होता है और इसी को ध्यान में रखते हुए, लेकिन मजबूरी के कारण कई बच्चों को मैंने देखा कि अपने माता पिता के को या उनके माता पिता अपनी खेती बाड़ी बेच के नौकरी के लिए उनको नौकरी में नौकरी दिलवाने के लिए प्रयासरत रहते हैं। मुझे बल मिला जब मैं क्षेत्र में पिछले पाँच साल गया तो मुझे कुछ ऐसे युवा किसान मिले आप जो गन्ने जिले के मैं खास करके मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पर वो लोग आ, ने मुझे जो बताया कि सर आपके विभाग के द्वारा जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उन कार्यक्रमों के कारण हम लोगों को अभी एक आशा हुई है और हमने ये ये प्रयास किए और हमें सफलता मिला। पहले साल ही सफलता मिला तो उन्होंने और कुछ एक नया अपना एक एक्सपेरिमेंट किया, एक प्रयास किया और उसके बाद उनको सफलता मिलता गया और उसके कारण उनको गन्ने के प्रति उनका जुड़ाव बढ़ा है। ये बहुत ही खुशी की बात है और इसी के मद्देनजर हम लोगों ने पिछले दो साल सालों में कुछ कार्यक्रम हमारे युवा किसानों के लिए लाए। मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं कोविड में जब लेबर अवेलेबल नहीं था, तब मैंने देखा कि आ, मेरठ यूनिवर्सिटी के में पढ़ने वाले बच्चे, लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लड़कों के अलावा लड़कियाँ अपने पैंट्स को, जीन्स को ऊपर करके खेतों में पानी लगा रही है, अपने माता पिता का के साथ खेती कर रही है। तो मेरा ऐसे पाँच छह बच्चों से भी सीधे संवाद हुआ और उनकी बात सुनकर मुझे बड़ा अच्छा लगा। और एक लड़की ने तो जब उसने अपने अन्य मित्रों के साथ यूनिवर्सिटी में जो शहरी बच्चे से शेयर किया कि मैं ऐसे ऐसे खेती कर रही हूँ या अपना समय ऐसे बिता रही हूँ, तो लोगों ने उसको ऊपर टॉन्ट कसा, अरे तुम यूनिवर्सिटी की पढ़ाई कर रही हो और तुम बीएससी करके तुम खेती करोगी। तो उसका जो जवाब था वो बहुत ही अच्छा जवाब था और बहुत ही तार्किक जवाब था और जिसके कारण उनके उनके सहयोगी जितने थे वो एकदम निरुत्तर हो गए। तो ये इसी को ध्यान में रखते हुए हमारे प्रदेश के मुखिया माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे विभागीय मंत्री जी, हम सबका, उन सबका ये निर्देश है माननीय मुख्यमंत्री जी का कि जो गन्ने की खेती है उससे आय अच्छी होती है और इस कारण ज़्यादा से ज़्यादा जो किसान गन्ने की खेती करना चाहता है या जुड़ना चाहता है, उसमें हम लोगों को जितनी भी सुविधाएँ हम दे सकते हैं, उनको बीज उपलब्ध कराने में, अच्छे नए प्रकार के बीज उपलब्ध कराने में, बाकी जो निवेश है, कृषि निवेश है उसे उपलब्ध कराने में, उसमें हम लोगों का पूरा प्रयास होना चाहिए। और विभाग पिछले पाँच सालों से लगातार प्रयासरत है और मेरे जितने भी वरिष्ठ सहयोगी यहाँ पर हैं लखनऊ पे, जो मेरे साथ कंधे से कंधा मिला करके तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं, आज वो सब मेरे साथ है। हमारे प्रबंध निदेशक उत्तर प्रदेश चीनी मिल संघ के, जिनके पास चीनी निगम का भी कार्यभार है, मेरे सभी अपर गन्ना आयुक्तगण, संयुक्त गन्ना आयुक्तगण और जितने भी विभाग के मेरे अधिकारी हैं, वो सब आपके साथ है। तो मैं जितने भी हमारे युवा हैं उनको मैं सुनना चाहूँगा कुछ बातें बोल करके, और हम ये जानना चाहेंगे कि आपको एक अच्छे अच्छी अच्छे प्रकार की खेती करने के लिए, उसमें कुछ नवाचार करने के लिए आपको किस प्रकार का सहयोग विभाग से आप अपेक्षा करते हैं, आप आपको लगता है कि विभाग को आपको उसका उसको उपलब्ध कराने में मदद करना चाहिए, तो वो हम जानना चाहेंगे। हो सकता हमको सफलता मिले, हो सकता हमको सफलता ना मिले, क्योंकि शासकीय व्यवस्थाओं में आ, कई बार बजट की बात होती है, क्योंकि कोई काम करने में अगर निःशुल्क है, बिना पैसे का है, तो वो तो हम आ, दो चार दिन या सप्ताह भर में उपलब्ध करा देंगे, लेकिन जहाँ पर पैसों की आवश्यकता होगी तो हो सकता है उसमें हमारा प्रयास सफल हो, हो सकता है हमारे प्रयास में थोड़ा देरी हो। आ, ये इसी के मद्देनजर हम लोगों ने <clears throat> युवा किसानों के आ, को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आप सब लोग बहुत पढ़े लिखे बच्चे हैं, कोई बीएससी कर रहा है, कोई बीटेक कर रहा है। अभी मेरे पास कुछ किसान भाई है जो बीटेक करके अपने विदेश से नौकरी छोड़ के आकर वो खेती बाड़ी कर रहे हैं और बहुत उच्च कोटि की खेती कर रहे हैं। वो उसमें काफी नवाचार भी ला रहे हैं, कई चीजें कर रहे हैं और कुछ चीजें आसपास के किसान भी सीख रहा है। वो टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छा यूज कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग तकनीक से जुड़े हैं। जैसे हम लोग जब आए थे तो हम लोग टेलीफोन जो बेसिक टेलीफोन सिस्टम को के साथ पैदा हुए, आप लोग मोबाइल टेक्नोलॉजी के साथ पैदा हुए, तो आप लोगों को उसके बारे में ज्यादा ज्ञान है। आप लोग उसको उसका सदुपयोग करना जानते हैं, उसको प्रयोग करना जानते हैं, उसको अपने दैनिक जीवन में लागू करना जानते हैं। पहले जैसे किसान भाई बोलते थे हमको रात के दो बजे जब बिजली आती है, पहले प्रदेश में बिजली दो घंटा चार घंटा आती थी, अब तो चौबीस घंटा आती है। तो हम लोग रात में जाते हैं, कभी सांप बिच्छू का डर है, कभी लुटने लुटाने का डर है, लेकिन अब टेक्नोलॉजी यूज करके मैं देख रहा हूँ कि किसान भाई रिमोट से ही अपने खेत का पंप ऑन कर लेते हैं और सेलफोन में ऐसे कई ऐप्स आ गए जिसके माध्यम से वो पूरा अपने चीजें कंट्रोल कर रहे हैं। तो ये जो टेक्नोलॉजी से आप लोग जुड़े हैं, मुझे याद है कोविड में या कोविड के पहले भी आ, कुछ किसान भाई आ, फोन पे मुझसे बात करते थे, तो मैंने कहा कि आप क्या व्हाट्सएप जानते हो? तो बोले साहब नहीं जानते। मैंने कहा बेटा बेटी नाती नात नतनी है? तो बोले हाँ नातिन है। तो मैंने कहा अच्छा उसको दे दो जरा फोन। और मैं कहता था दादाजी जो कह रहे हैं उसको आप मुझे व्हाट्सएप कर दो। तो वो फिर किसान भाई से फिर दोबारा बात होता था, तो बोले ठीक है साहब मैं अपनी नातिन को समझा देता हूँ और वो भेज देगी। तो वो नातिन हमें, वो स्कूल वूल में पढ़ रही होगी, वो हमें मैसेज अपना भेज देती थी। किसान को सहारनपुर से या बलिया से या आजमगढ़ से गोरखपुर से आने की जरूरत नहीं पड़ती थी। तो देखिए अब टेक्नोलॉजी जब अवेलेबल है तो इसका सदुपयोग होना चाहिए। मुझे जो हमारा स्मार्ट गन्ना किसान है जिसमें आपको फोन पे पर्ची आ रही है, इसका मुझे हर्ष तब हुआ, मतलब ऐसे तो बहुत हर्ष है हम सबको, एक सफल प्रौद्योगिकी को हम लोगों ने प्रयोग किया, आप सब लोग उसका लाभ उठा रहे। लेकिन एक आनंद तब आया जब एक युवा किसान हांगकांग से बैठ के, सिंगापुर और हांगकांग में वो रहते हैं और उनका खेत मुजफ्फरनगर में है, उनकी माँ उसका देखभाल करती है और उनके अपना स्टाफ है, वो वहां से अपना स्मार्ट गन्ना किसान का देख लेते हैं अपने कंप्यूटर पे, और वहां से मुझसे कई बार उन्होंने कहा कि साहब ये तो बड़ी सुविधा हो गई।
और अब कोविड में जब पेपर पर्ची बटने में दिक्कत थी क्योंकि बीमारी फैलने का था, तो आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे से आत्मसात किया एसएमएस पर्ची को। और आज हर किसान एसएमएस पर्ची का दीवाना है, क्योंकि उसके फोन पे आ जाता, उसको पता चल जाता, कहीं जाना, समिति में जाना, लेना, डोलना, सब खत्म हो गया। तो ये जितनी भी टेक्नोलॉजी है, आप लोग जितनी टेक्नोलॉजी हमें कहोगे, हम सब टेक्नोलॉजी आपके हाथ में, मोबाइल में हम लोग पहुँचाने का पूरा प्रयास करेंगे। और अभी आ, हम लोग वेमेंट तक है और इसको हमको आगे स्मार्ट गन्ना किसान के माध्यम से पूरी बातें जोड़नी है। इसको वेमेंट, पेमेंट सब इसी से जुड़ जाएगा, समिति का प्रबंधन भी इससे जुड़ जाएगा, काउंसिल का प्रबंधन भी इससे जुड़ जाएगा। आप लोगों को पता नहीं, ये बात ज्ञात नहीं होगा, ये पहली बार है, पहले 2017 में 20 साल के बैलेंस शीट आपके समिति के और काउंसिल के नहीं बने थे, और आज 1 अप्रैल 2022 को पिछले साल का बैलेंस शीट बन के तैयार हो गया। तो ये एक आपके समिति का सुशासन और काउंसिल का सुशासन अपने आप इस तकनीक के कारण आया है। इसमें अब आपको जो बीज की आवश्यकता होगी, जो आप लोग सहारनपुर से शाहजहांपुर आते हैं, अब उसमें आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप अपने पेज पे जाएँगे, जो आपका स्मार्ट गन्ना किसान है, वहीं पे सीड किट, नया नए प्रकार के सीड किट के लिए आप अप्लाई करेंगे तो आपको वहीं मुजफ्फरनगर में, या कोई किसान खीरी का है तो खीरी में, शाहजहांपुर में, या पूर्वांचल का है तो उसको गोरखपुर या सेवरी सेवरई में उपलब्ध करा दिया जाएगा। शाहजहांपुर के नौ केंद्र है, बहुत लोगों को ये पता नहीं होगा। मुजफ्फरनगर हमारा पश्चिम का छोर का केंद्र है और पूरब का हमारा सेवरई है। इसी प्रकार गन्ना संस्थान जो आपका एक संस्थान है जो आपको प्रशिक्षण देता है, उसके भी नौ केंद्र है और लगभग लगभग जहां शाहजहांपुर शोध परिषद के केंद्र है वहीं पे इनके भी केंद्र है। तो ये सब का मैं चाहूंगा आप लोग लाभ उठाएं। आप लोगों के लिए हम लोगों ने 146 समिति, तेईस इसमें मिल समितियां हैं, 126 उसमें गन्ना समितियां हैं, जहां पर हम लोगों ने आज से चार साल पहले फार्म मशीनरी बैंक लाए। विभाग के पास एक पैसा नहीं था, लेकिन धीरे धीरे हम लोगों ने यहाँ वहां से पैसे का मदद लिया। भारत सरकार और प्रदेश सरकार के द्वारा, माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा विभाग को पैसे दिए गए, अनुदान दिया गया और उससे आपके यहाँ पर हम लोगों ने दो ट्रैश मल्चर और एक रिवर्स एमबी प्लाव उपलब्ध कराया। एक ये छोटी सी पहल थी। संयंत्र तो पंद्रह बीस है, लेकिन हमने कहा चलो दो ही प्रकार के संयंत्र, तीन संयंत्र हर समितियों को दिया गया, जिसका मैं जब जाता हूं मैं देखता हूं किसान भरपूर उसका प्रयोग कर रहे हैं। और ये पराली जलाना और गन्ने के पत्ता जला पत्ती जलाने का जो एक कुप्रथा थी, ये काफी हद तक इससे समाप्त हो गया। और इसी के चलते हुए फार्म मशीनरी बैंक के का जो गठन हुआ, अब वहाँ पर हम फार्म मशीनरी बैंक में बहुत आगे बढ़ जा रहे हैं। अब थोड़े दिन में आपके फार्म मशीनरी बैंक में ट्रैक्टर और 15-20 अन्य संयंत्र हम लोग दे रहे हैं, जिसमें फॉगर है, जिसमें सीड टिलर है, तमाम प्रकार के संयंत्र हम उसमें दे रहे हैं। और इसके अलावा हमारे सभी समितियों में शहने शहने हम लोग जो हमारा नया टेक्नोलॉजी है स्प्रे करने के लिए, क्या बोलते हैं हम लोग, नहीं, ड्रोन टेक्नोलॉजी है, उस ड्रोन टेक्नोलॉजी को भी हम ला रहे हैं। अभी सर्वप्रथम 30 समितियों में हम ड्रोन खरीद के दे रहे हैं, जिससे जितना भी लिक्विड स्प्रे करने का है उससे इतना अच्छा यूनिफॉर्म स्प्रे होता है, वो ड्रोन से संभव होगा। तो ये सब चीजें लाने का प्रयास हो रहा है। इसके साथ साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम आया पंचामृत, जिसमें आपको ट्रैश मल्चिंग के लिए संयंत्र उपलब्ध कराए गए। तो किस जो भी हमारे युवा किसान हैं, चाहे वो लड़का है या लड़की है, जो भी हमारे हैं, अगर आप लोग ये पंचामृत योजना का प्रयोग करके अच्छी खेती करते हो, अच्छे उत्पादन और उत्पादकता लेते हो, तो आप लोगों को मुख्यमंत्री के कर कमलों से आप लोगों को पुरस्कृत किया जाएगा। और पहले एक पुरस्कार था, लेकिन एक उत्कृष्ट पुरस्कार है, उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बोलूंगा। एक ट्रैश मल्चिंग है पंचामृत योजना में, पांच चीजें, एक ट्रैश मल्चिंग है, एक ट्रेंच मेथड है, आप लोग बहुत ज्यादा अब ट्रेंच मेथड का प्रयोग कर रहे हैं, एक ट्रेंच मेथड है। तीसरा इंटरक्रॉपिंग है, चौथा ड्रिप इरिगेशन है और पांचवा रेटून मैनेजमेंट है। तो ये टेक्नोलॉजी 2017-18 से जो हमारे आठ सूत्रीय कार्यक्रम था, जिससे गन्ने की उत्पादन और उत्पादकता बढ़े, उसके चलते हम लोगों ने कार्यक्रम चलाया था और उसमें ये आप लोगों ने इसका भरपूर लाभ उठाया। खास करके कुछ जिलों में पश्चिम के, कि कुछ किसानों ने कुछ क्षेत्र में बहुत अच्छा लाभ उठाया और अपनी आय भी अच्छी बढ़ाई। मैं एक बार पूरा गाजियाबाद से शाकुंभरी देवी तक मैं सफर किया और वहां पे मैंने उस तीन दिन में कई किसानों से मिला और किसान कह रहे थे साहब हम हर पंद्रह दस पंद्रह दिन में सात दिन में टमाटर काट के दिल्ली मार्केट या शामली मार्केट हम भेज देते हैं और हमें इतना आय हो जाता है। तो एक गन्ना आपका एक स्थायी आय है, इनकम है, लेकिन इसके साथ साथ आपको बीच बीच में छोटे छोटे फ़सलों के माध्यम से इनकम मिल रहा है। तो ये इंटरक्रॉपिंग भी आप लोगों ने अच्छा अपनाया। तो मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग ये जो पंचामृत कार्यक्रम विभाग ने आप लोगों के लिए लाया है, जिसमें ये पाँच तत्व है trash mulching, trench method, intercropping, drip irrigation, ratoon management, इसका आप लोग भरपूर लाभ उठाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन और उत्पादकता ले। इससे हमारे जो दो इनाम आप लोगों के लिए लाए हैं, इसमें जो हमारे युवा है लड़के, युवा किसान, उनको अगर वो स्नातक है तो वो इसमें प्रतिभाग कर पाएँगे, और जो लड़कियाँ हैं अगर वो बारहवीं पास है तो वो इसमें प्रतिभाग कर पाएँगे, क्योंकि महिलाओं के लिए शिक्षा का अभी भी थोड़ा सा कमी होती है, इसलिए उनको ये छूट हम लोगों ने दे रखी है। उम्र आपका तीस साल से कम होना चाहिए, तो आप इस पुरस्कार के लिए भी आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। पहले जो एक पुरस्कार पुराना कार्यक्रम चल रहा था उसमें पाँच हजार, सात हजार और दस हजार का था, जिसको हम लोगों ने बढ़ा के साढ़े सात, दस और पंद्रह हजार किया। लेकिन एक जो नया पुरस्कार हम लोगों ने जो लाया है, जिसमें प्रथम पुरस्कार इक्यावन हजार का, द्वितीय पुरस्कार इकतीस हजार का और तृतीय इक्कीस हजार का, ये सब पुरस्कार लाए हैं। और कुछ अन्य क्षेत्रों के लिए भी जहाँ पर कोई चीज विकसित होना है उनके लिए भी कुछ पुरस्कार लाए। जो किसान अगर ये पुरस्कार नहीं भी जीत पाते तो उनको सांत्वना सांत्वना पुरस्कार है, कैश रिवॉर्ड्स है। तो ये तो केवल आपके मनोबल बढ़ाने के लिए, ये पैसा बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन जब आप माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों से या किसी बड़े संवैधानिक पदाधिकारी के कर कमलों से प्रमाण पत्र पाओगे, वो प्रमाण पत्र आपका जीवन भर का एक इन, आपका आय होगा, वो आपकी आपकी आपके बौद्धिक समृद्धि को देगा कि आपने ये प्रमाण करके दिखाया, एक अच्छी खेती करके दिखाई, एक उत्पादकता या उत्पादन ला के दिखाया, तो ये आपके लिए होगा। और उसके साथ जो पारितोषिक और बाकी चीजें होगी और एक उसके साथ मेडल या आपको सोवेनियर दिया जाएगा, वो आपके घर को सुशोभित करेगा। तो मैं चाहूँगा कि आ, आ, ये सब कार्यक्रम आपके बीच है। आ, वैसे तो विभाग ने आमूलचूल 40 चीजों में परिवर्तन किया है और नए चीज किए हैं, उसकी पूरी पुस्तक पुस्तिका है, वो पुस्तिका हम आप तक पहुँचा देंगे। उसको डिजिटल फॉर्मेट में हम आपको उसकी अंग्रेजी और हिंदी कॉपी दोनों हम आपको पीडीएफ पहुँचा देंगे, उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा और उससे आपको लाभ मिल जाएगा। कार्यक्रम के समाप्ति पर हम आपके डिप्टी सीसी और डीसीओ साहिबान को उसकी हिंदी और अंग्रेजी का लेटेस्ट उसका जो वर्जन है वो दे देंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि विभाग ने पिछले साल चार पाँच साल में क्या कौन से ठोस प्रयास किए और जिसका किसानों को लाभ भी मिला, किसानों ने उसका फायदा उठाया। तो ये मैं चाहूँगा। आप सब लोग जानते हैं कि शुरुआत जो हमारी और आप आपके सफलता की कहानी बनी, वो सबसे पहला सट्टा नीति से शुरू हुआ था। जब आप लोगों के सट्टे का निर्धारित करने का जो फॉर्मूला था वो चेंज हो गया था और उसके बाद जो आप 600 साढ़े छह सौ लाख टन गन्ना पूरा प्रदेश में उपलब्ध कराते थे और पिरवाते थे, वो बढ़ करके 1100 लाख टन के करीब पहुँचा। तो ये जो डेढ़ पौने दो गुना गन्ना पेराई एक झटके में 2016-17 के मुकाबले 17-18 से बढ़ गया है, वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन आप लोगों से संवाद करने का जो मुख्य उद्देश्य है कि आपकी जो मिट्टी है, जो मृदा है, उसका हमें समझना होगा, उसका कार्बन नाइट्रोजन का आ, तुलना, उसका बैलेंस बनाए रखना होगा। अगर हम मृदा में सही तरीके से उर्वरक या पेस्टिसाइड कीटनाशक नहीं, नहीं डालेंगे या जैविक खेती नहीं करेंगे या उस दिशा में आगे नहीं बढ़ेंगे तो आगे चल के हमें कठिनाई हो सकती है। तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि हम आपको जैविक खेती की भी ट्रेनिंग देंगे। हाँ, शुरुआत में जैविक खेती में थोड़ा सा आ, सीखना पड़ता है। पहला साल थोड़ा उत्पादन और उत्पादकता में थोड़ा सा प्रतिकूल प्रभाव आता है, लेकिन अगले साल से आप फिर वापस आ जाएँगे, क्योंकि पहले साल जब आप केमिकल फर्टिलाइजर और ये नहीं डालेंगे तो थोड़ा उत्पादन में फर्क आता है। लेकिन मैं चाहूँगा कि एक साथ पूरा पूरा आपका खेत ना लेके एक प्लॉट से आप जैविक खेती के लिए शुरुआत करें और आपको जब प्रशिक्षण दे दिया जाएगा उसके बाद आप उसमें आगे बढ़े। हमारे कई किसान हैं, मैं खुद जाके देखा हूँ मेरठ और मुजफ्फरनगर और हापुड़ और उस तरफ में, जो सहारनपुर में जो जैविक खेती करते हैं और वो वहाँ पर अपने अड़ोस पड़ोस में उसका बहुत अच्छा प्रभाव भी डाल रहे हैं। जैसे हमने आप लोगों से कहा था कि आप लोग दो दो तीन तीन कोराजन का ट्रीटमेंट करते थे, इसका एक ही बार करने की आवश्यकता है 15 मई से 15 जून के बीच में। लेकिन जब ज़्यादा करते हो तो आप अपने मृदा को भी खराब करते हो, आप अपने भूगर्भ जल को भी खराब करते हो और आप अपने मिट्टी को भी खराब करते हो। मिट्टी हमारे लिए, किसान भाइयों के लिए, हम सब के लिए आ, माता बराबर है, तो उसका ध्यान रखना भी हमारा कर्तव्य है। और उसको कैसे ट्रीट करें वैज्ञानिक तरीके से, और जो पारंपरिक हमारे पास ज्ञान है उसका हम अगर ध्यान रखें।
अभी आप देख रहे हो विश्व में, अभी इंडोनेशिया में बहुत बुरी तरह से अर्थक्वेक आया। जो लोगों ने उसका वीडियो देखा होगा, आपके आ, आप आप आपका आपका एकदम एक शौक लगेगा जब आप उसको देखेंगे, क्योंकि पूरा शहर एक किलोमीटर दूर उस भू उस जलजाला जलजले ने पूरे शहर को फेंक दिया, एक किलोमीटर दूर ले जाके पटक दिया। तो इस प्रकार के जो पूरे विश्व में हो रहा है। दूसरा, हम खुद देख रहे हैं कि हर साल बारिश जून जुलाई से सरक के अगस्त के तरफ आई, फिर अगस्त से सितंबर हुआ और इस बार अक्टूबर नवंबर तक हम बारिश को देख रहे हैं, जिसके कारण हमारे गन्ने पर भी कुप्रभाव पड़ा है, क्योंकि जो उसका ग्रैंड ग्रोथ पीरियड है उस वक्त नहीं हुआ। तो ये सब बातों को हमें ध्यान रखना होगा। आपको अपने मृदा का परीक्षण कराना होगा और वहां से आपको शुरुआत करते हुए मृदा परीक्षण कराते हुए आपको देखना होगा कि कौन सा तत्व हमारे इसमें कम है और उसी तत्व को समितियों के माध्यम से या विभाग के सहयोग से या मिल के सहयोग से आपको प्राप्त करके एक उच्च कोटि की वैज्ञानिक तरीके से आपको खेती करनी होगी। तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि आप लोग इस बात को ध्यान रखें, क्योंकि ये संवाद आज शुरू हुआ है, ये लगातार ये प्रथम चक्र सहारनपुर मंडल से शुरू हुआ है, ये जाके गोरखपुर मंडल और देवरिया मंडल पे खत्म होगा। फिर हम सेकंड राउंड आपके साथ शुरू करेंगे और इसी प्रकार जो हमारी माता बहनें बीज उत्पादन के कार्यक्रम में लगी है उनके साथ भी हम इसी प्रकार शनिवार को बात करेंगे। एक एक मंडल से हम सहारनपुर से चलेंगे और गोरखपुर देवरिया तक पहुंचेंगे और फिर वापस द्वितीय चक्र हम लोग इसका चलाएंगे। आप लोगों को सुनना बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं आज संवाद जारी रखूंगा। वाणी को मैं अभी विराम दूंगा, क्योंकि आप लोगों से सुनना है, आप लोगों को समझना है और आप लोगों को क्या हम सुविधाएं दे सकते हैं या आप लोगों की अपेक्षाएं हैं या किस दिशा में हम लोग सब मिलके काम करें जिससे गन्ना किसान जो है या हमारे किसान भाई जो भी है उन सब का आय बढ़े, समृद्धि बढ़े और उत्पादन और उत्पादकता भी बढ़े और गन्ने के साथ अन्य फसल भी हम एक संतुलित तरीके से ले सकें और एक संतुलन नेचर के साथ, हमारी व्यवस्था के साथ, धरती माँ के साथ हम एक संतुलन बना सके, जिसके साथ हम एक इस खेती को में सस्टेनेंस ला सके, इसको एक पक्के तरीके से कर सके, ना कि हमने कुछ किया और बाद में फिर बाद में पछताने की नौबत आए, वो नौबत ना आए। सस्टेनेबिलिटी बहुत ज़रूरी है और उसको रखने के लिए हमें बहुत सोच विचार करके अच्छे वैज्ञानिक तरीके से और जो पारंपरिक ज्ञान हम लोगों के पास है उसके आधार पे हमें खेती करना होगा और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मैं अब चाहूँगा कि हमारे जो क्षेत्र में सहारनपुर मंडल के तीनों जिलों में हमारे युवा किसान भाई है और बहन है, उनको अब हम एक एक करके सुनेंगे और उसके बाद देखेंगे कि कैसे हमारे जो यहाँ नीतियाँ हैं, उन नीतियों में क्या संशोधन की आवश्यकता है, उस प्रकार हम संशोधन करें। एक मुझे याद है कि आपका एक पेड़ी और बीज उपचार का एक कार्यक्रम था, इसमें एक में डेढ़ सौ रुपये और एक में पाँच सौ रुपये हम देते थे। उसको आप लोगों के फीडबैक के आधार पर ही उसको परिवर्तन करा गया और इस दोनों कार्यक्रम को सम्मिलित करते हुए अब उसका धनराशि जिसका प्रति हेक्टेयर अठारह सौ रुपए का जो खर्च आता है, उसका 50 परसेंट गवर्नमेंट देगी, उसको नौ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर किया गया। तो इस प्रकार के सुधार आप लोगों के फीडबैक के आधार पे हम लोग करते हैं। तो आप लोगों के आज जो सुझाव आएँगे उसका हम लोग गौरपूर्वक, ध्यानपूर्वक नोट करेंगे और उसके आधार पे हमारा जो विकास शाखा है, जो गन्ना विकास की दिशा में काम करता है, वो उस पर कार्य करेगा। बाकी मार्केटिंग के बिंदु हो गए या अन्य हमारे क्रय के संबंधी बिंदु हो गए या समिति में अगर कोई सुझाव के बिंदु हो गए तो हमारे सभी अधिकारी हैं। हमारे फेडरेशन के मिलों के संबंध में आप लोगों के कोई सुझाव हो गए, हमारे कॉरपोरेशन के मिल के संबंध में आपके कोई सुझाव होगा, वैसा आपके यहाँ कॉरपोरेशन का मिल है ही नहीं, वो मेरठ मंडल से शुरू होता है, तो उसमें जो भी आपके सुझाव है उन सबको हम गहनता पूर्वक लेके उस पर हम कार्य करेंगे। इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम दूँगा। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद सर। अपर मुख्य सचिव महोदय ने न केवल हमें मार्गदर्शन दिया, बल्कि ये भी कहा कि जो भी हमारी समस्याएँ होंगी उन पर सम्यक विचारोपरांत नई नीतियाँ आपके लिए लागू की जाएँगी। ये समय अच्छा है, सर के रहते इस समय का भी लाभ उठाएँ आप। आ, हम एक दो बातें कहेंगे। नीसू ईसु त्यागी जी जुड़े हैं गांगनौली से हमारे बीच। ईसु जी, आपको आवाज आ रही है?
हाँ जी जी। नमस्कार जी।
जी नमस्कार। आपका स्वास्थ्य कैसा है?
बस ऐसा ही है स्वास्थ्य।
अच्छा, स्वास्थ्य कम अच्छा है, तो अब अच्छा हो जाएगा।
हाँ जी।
आप थोड़ा सा उठ के बैठे, थोड़ा सा एनर्जी लाएँ अंदर से, है ना? क्योंकि पश्चिम का वो भी युवा किसान, युवा का मतलब आप समझ रहे हैं ना, दो हथेली हैं कि धरती गोल कर दे।
हाँ जी। हाँ
और चूँकि हम भी अपने आप को कहीं ना कहीं अभी युवा महसूस करते हैं, इसलिए एक अनुरोध आप सभी युवाओं से हमारा भी है, वो ये कि सूर्य की आराधना के चक्करों में मत पड़ो।
हाँ जी हाँ जी।
कुछ जगह पर मैं लड़ूं और कुछ जगह पर तुम लड़ो, है ना?
हाँ
हम युवा हैं, तो अब इस खेती की परंपरा को हमें आगे खींच के ले जाना है, जैसा कि सर ने हमें निर्देश दिया।
जी जी। हम्म,
अब हमें खेती में ब्रांडिंग करनी है, उत्पाद की ब्रांडिंग करनी है, हमें खेती में ग्रेडिंग लाना है।
हाँ जी। हाँ जी।
और पश्चिम से आ, हर नवाचार शुरू होता है कृषि में, हमने ये देखा है। हम अगर स्टार्टअप्स बनाना चाहें कृषि में तो उसके बारे में आपके क्या सुझाव हैं? क्योंकि आप में से सभी किसान जो हैं स्नातक हैं कम से कम, जो हमारी महिला किसान हैं उनमें से भी स्नातक हैं बहुत सारे लोग। तो अब हम आपसे दो अनुरोध केवल करेंगे। पहला ये कि लगभग 26 युवा कृषक हमारे इस बीच जुड़े हैं, व्यवधान ना हो इसलिए अगर किसी को अपनी बात कहनी है तो पहले तो आप हैंड्स ऑन कर दें, बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको असुविधा होगी तो हम आपको नाम लेके भी बुला लेंगे। दूसरी बात यह है कि जो बात कोई एक किसान सुझाव दे दे, कोशिश करें उसे दोबारा ना करें आप, ताकि आपका भी समय बचे और हमारा भी समय बचेगा। और तीसरी बात यह है कि अगर कोई नया विचार आपके पास हो तो संकोच ना करें, उसे ज़रूर कहें। वो भले अव्यवहारिक लगता हो लेकिन वो हो सकता है विचार आपका आगे कहीं आ, काम में आ जाए। चलिए हसन साहब भी अपना माइक बंद कर लेंगे तो अच्छा लगेगा। और जैसा कि अभी महोदय ने हम लोगों से अनुरोध किया है, अब हम युवा गन्ना किसानों से संवाद के लिए तैयार हैं। आपके सुझाव आमंत्रित हैं। जी। अच्छा ठीक है हसन जी, आप अपनी बात रखें प्लीज़। ये ज़रूर बता दें कहाँ से हैं आप और खेती में क्या नवाचार आपने किया है और क्या सुझाव हैं आपके। Thank you. जी मोमन जी बोलें।
जी sir my name is Momin Hasan sir मैं मोमिन हसन हूँ सर। सर गाँव धंधेड़ा पड़ता है जिला मुजफ्फरनगर में।
जी।
और जो हमारा समिति है वो किताबी समिति है सर।
जी।
सर जैसे सर ने बताया कि विभाग का जो ऑनलाइन होया सर हमारा ये, इससे मैं बहुत संतुष्ट हूँ। और काफ़ी हद लोग हमारे गाँव के जो किसान है वो भी बहुत संतुष्ट है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा संतुष्ट है। क्योंकि पहले जो बता रहे थे सर कि समिति में चक्कर काटने पड़ते थे, सर मैं खुद बता रहा हूँ कि मैं खुद चक्कर काटता था अपने पर्ची लेके जाना और फिर गाँव में बांटनी, अपनी तो लेके आनी पड़ती थी और गाँव की भी लेके आनी पड़ती थी। और कुछ मक्कार किसान ऐसे भी होते थे जो पर्ची लेकर फाड़ देते थे, उससे बहुत नुकसान होता था। उससे मैं बहुत संतुष्ट हुआ हूँ। और सर विभाग की कई ऐसी नीतियाँ हैं जो मुझे अच्छी लगी और जो हमारे सामने आता भी है, कई समस्या होती है हमारी, और अब हम फोन से भी जुड़ जाते हैं, मतलब हमारे जो सुपरवाइजर है हमारे, वे फोन से भी हमारा काम होते हैं। और सट्टा सा प्रदर्शन है हमारा, ये हमारे घर पे आके होता है, पहले ऐसा नहीं होता था, अब बहुत बदल गया। जब से हमारा ये कोरोना काल से ऑनलाइन सिस्टम चला है, उससे बहुत ज़्यादा हम प्रभावित हुए हैं। कुछ सर एक दो कमी भी है सर, जिससे मैं अपने सामने रखना चाहता हूँ।
जी।
कमी ये है सर, जैसे हमारा सट्टा प्रदर्शन चल रहा है हमारा, तो एक तो ओवरलोडिंग का जो कटता है हमारा, वो जैसे कंबाइंड, मतलब जैसे हमारा ओवरलोडिंग हो गया हमारा, वो नेक्स्ट पर्ची कट जाती है। हम चाहते हैं कि हमारा ओवरलोडिंग जो कटे वो बैक साइड से कटे, यानी कि बारहवें हफ्ते से कटे। उससे किसान का बेसिक कोटा वो कंप्लीट हो जाता है। आखिरी में आगे किसान मजबूरन गन्ना कोल्लू पे घेर लेता है, क्लेसर पे घेर लेता है, वो बेसिक कोटा पूरा नहीं हो पाता, तो उससे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। दूसरा सर हमारा ये है, जो हमारा कैन यूपी पे हम जो सट्टा प्रथम देखते हैं, वो ज़्यादातर सभी देखते हैं एक दूसरे का। हम चाहते हैं कि कि कोई किसी का अगर मतलब पर्ची देख ले, पर लेकिन पेमेंट ना देखे। कि पेमेंट अगर देख रहे हैं वे किसी और का तो उससे गलत है सर ये। पेमेंट ना देखे, वो पर्ची देख ले, सट्टा प्रदर्शन देखे, कुछ भी देखे, पर लेकिन पर, जो पर्ची का पेमेंट आ रहा है वो ना देखे, देख पाए। ये सर ये समस्या थोड़ी सी। और सर विभाग के जो ज़्यादातर सभी अच्छे हैं, ऐसी बात नहीं हमारे विभाग में। और जिस जो हमारे सुपरवाइजर है मुकेश कुमार जी, उनसे हमारा संपर्क भी बना रहता है। और एटीओ साहब हमारे हैं चंद्रभान जी, डायरेक्ट हमारे फ़ोन से भी संबंध होते हैं, ऐसी बात नहीं। और समस्या जो होती है हमारी वो कम्प्लीटली इतना समिति में नहीं जाना पड़ता हमें अब जा पहले बहुत ज़्यादा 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 मतलब जाना पड़ता था हमारा, तो दिक्कत थी हमारी पहले, अब वो इतनी दिक्कत नहीं है सर।
चलिए मोमिन जी, कोई खेती के संबंध में आपका सुझाव हो बहुमूल्य?
सर एक जो खेती के संबंध में है सर हमारा, जो अड़तीस बीज है हमारा, थोड़ा ये रोगल तो हो रहा है, पर इससे विभाग से अगर हमारी दवाई जो मिलती है हमारी, जो समिति से मिलती है, जो हमारी स्प्रे की दवा होती है, वो थोड़ा और बढ़ाया जाए, क्योंकि अब दवाई की इस्तेमाल कुछ ज़्यादा होने लगा और वो इतना पर्याप्त नहीं हो पाता कि किसान उसे पूरा मतलब अगर मार्केट से लेगा तो वो बहुत ज़्यादा उसमें पैसा लगता है। हम चाहते हैं कि विभाग से हमें दवाई कुछ और ज़्यादा मिले। अगर बड़ा किसान है तो बड़े किसान को हिसाब से मिले और छोटा किसान है तो छोटे किसान के हिसाब से मिले। क्या विभाग में होता है कि जो छोटा किसान है वो भी उसी उतनी दवा मिलती है और जो बड़ा किसान है उसे भी इतनी दवा मिलती है। एक सुझाव मेरा यही है सर।
Thank
ठीक है सर, धन्यवाद।
अच्छा चलिए, आपका सुझाव मोमिन जी हमने नोट।
सर नमस्कार।
एक अनुरोध आपसे और है सभी लोगों से, चूँकि जब हम पश्चिम में जाते हैं तो हम केंद्रित हो जाते हैं। पहला ये कि हमें मिल जाए और दूसरा हमें लग, जबकि आज हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि हम खेती कर सकते हैं, उस पर अगर आपके सुझाव केंद्रित होंगे तो हम।
सर।
हाँ, thank you Momin ji.
Sir नमस्कार।
दूसरे सवाल।
सर नमस्कार।
नमस्कार बालियान जी बोले।
आ, सर आ, मेरा नाम अमित विश्वकर्मा है गाँव माजरी और गन्ना परिषद सेरमाऊ से है और सोसाइटी सरसावा सहारनपुर से।
जी।
सर मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा जैसे कि मेरा जो मैंने अपनी काफ़ी ठीक अच्छे लेवल तक मैंने पढ़ाई की है मैंने एमबीए किया है और उसके बाद सर मैंने मल्टीनेशनल कंपनीज़ के साथ फ़ार्मिंग वो किया है जॉब किया है। बट जैसे हमारी खुद की ज़मीन काफ़ी है और तो मुझे जब एहसास हुआ हमारे पिताजी जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग हैं तो उनके साथ जब हम बैठते थे वो कहते थे यार खेती तो घाटे का नुकसान घाटे का सौदा है खेती इसमें कोई नफा नहीं है।
जी।
तो सर जब हमने थोड़ा सा अपने इस बारे में विचार किया और इस चीज़ को पहचाना तो सर मुझे समझ में आया है कि जो एक तो हमारे सामने बेरोजगारी की समस्या बहुत है जो पढ़े लिखे युवा हैं किसान के बेटे भी हैं या जो किसान नहीं है उनके लिए भी बेरोजगारी की बहुत बड़ी समस्या है। तो जो किसान है या किसान के बेटे हैं जो युवा हैं उनके लिए तो सर मैं कहूँगा कि उनको बेरोजगारी की समस्या उनके लिए है ही नहीं क्योंकि खेती सबसे बड़ा रोज़गार है आज के टाइम में हमारे देश के अंदर। और जब हम बात करते हैं सर स्पेशल गन्ने की तो जब मैंने सर जॉब छोड़ दिया मैंने 2018 में अपना जॉब छोड़ दिया और उसके बाद मैंने खेती करना स्टार्ट किया अपने फादर के साथ मिलके। तो अभी उसके जो रिज़ल्ट है अगर सर मैं आपके साथ शेयर करूँगा तो बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट हमने लिए हैं खेती से और वो स्पेशल जो हमने गन्ने के साथ सर इंटरक्रॉपिंग की है और उसके साथ। सर मैं आपको अभी अगर यहाँ से दिखाना चाहूँगा भी अभी जो हम खड़े हैं हमने गन्ने के साथ सर इंटरक्रॉपिंग की स्टार्ट की जैसे हमने गन्ने के साथ गाजर की इंटरक्रॉपिंग ली सर। उसके बाद हमने फूल गोभी की ली है बंद गोभी की ली है प्याज की ली है।
जी जी।
और सर ये जो सारी चीज़ें हैं गन्ने की स्थिति जैसा अभी सर जी माननीय अभी आयुक्त जी बता रहे थे कि भाई गन्ने की तो इनकम फिक्स हो गई है और साथ साथ में ये बहुत अच्छी बात है सर किसान को ना पूरे साल तक इंतज़ार नहीं करना पड़ता है गन्ने के पेमेंट का अगर वो मिश्रित खेती पे थोड़ा सा अपना निर्भरता बढ़ा ले तो। और सर एक एकड़ का मैं सर पिछले साल का 2021 का मैं आपको थोड़ा सा रिकॉर्ड बताता हूँ। मैंने जो स्टार्ट किया था एक खेत में आज उसमें अच्छा खासा गन्ना खड़ा है और वो पाँच बीघे का खेत था सर और पिछले साल अच्छा खासा रेट था। पाँच बीघे से सर तीन लाख रुपए की हमने बंद गोभी सेल कर दी थी सर।
बहुत अच्छा।
ये ये बहुत ही एक अच्छी उपलब्धि है सर तीन लाख। अगर हम पाँच बीघे से अगर हम गन्ने की खेती की बात करेंगे तो हम मैक्सिमम सर पच्चीस से तीस हज़ार रुपए बीघे का अगर हम लगाते हैं तो डेढ़ लाख रुपए मैक्सिमम पहुँचता है सर गन्ने की खेती का इनकम। और साथ ही में हमें उस चीज़ से हमें मिल जाती है आ, अलग से इनकम। तो सर मेरा जो युवा किसान भाई है उनसे सबसे अनुरोध है। सर देखिए मैं अभी दिखा भी रहा हूँ आपको ये गन्ने की खेती के साथ साथ हमने बंद गोभी अभी भी लगा रखी है।
सर ये देखिए, और सर इसका फ़ायदा क्या है सर, जैसे गन्ने की अगर हम बात करते हैं ना, इस टाइम पे अगर ये देखो अभी गोभी तैयार होने वाली है सर, ये देखिए, और इसमें गन्ने का फुटाव ये देखिए सर, अगर मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ तो ये जो गन्ना है सर, इसकी यील्ड बहुत बढ़िया जाएगी, इसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है कि इसमें कोई कमी आ जाएगी।
बहुत अच्छा।
तो गन्ने की खेती में सर दो फ़ायदे हैं।
बहुत बढ़िया भाई।
अगर हम इंटरक्रॉपिंग भी कर रहे हैं तो सर एक तो हमारा इनकम का, हमारी जो इनकम का ज़रिया है वो बराबर बना रहता है। दूसरा, हमें किसी चीज़ के लिए हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो सर क्या होता है कि आड़तियों के ऊपर डिपेंड होना पड़ता है। आ, खेती का पैसा आता है वो ब्याज दर ब्याज जाके फिर वो आड़तियों को चला जाता है, तो किसान सर वहीं का वहीं अटका हुआ था। अगर हम सर इस पद्धति से, और सर आप देखेंगे अभी सर ने ज़िक्र किया था कि ट्रेंच विधि जो पंच तत्व योजना जो बताई है सर, ये सारा ट्रेंच विधि के हिसाब से है। इसमें हमने गन्ने की जो लाइन की दूरी पाँच फीट रखी हुई है, तो इसमें पूरी दोनों फ़सल को पूरी जगह मिलती है। अपनी जो फ़सल है जो ज़मीन से तत्व लेती है उसको पूरी जगह मिलती है। और सर सलाह मेरी जो आपसे दरख्वास्त ये है कि जैसे अगर हम ट्रेंच की खेती करते हैं तो इंटरक्रॉपिंग की जो सबसे बड़ी समस्या सर इसमें ना मशीनरी की आती है। जैसे कि अभी आज आज के टाइम पे अगर हम देखते हैं तो इसमें मशीनरी जो है ना बड़े ट्रैक्टर के हिसाब से मशीनरी अवेलेबल है सर मार्केट के अंदर। वो चाहे सर आपका जो सीडर है या कोई भी मशीनरी है तो वो बड़े ट्रैक्टर के हिसाब से अवेलेबल है। अब छोटे ट्रैक्टर की खेती अगर हमें करनी है या मशीनरी ट्रेंच की करनी है गन्ने की खेती, तो हमें सर इसकी मशीनरी उपलब्ध ज़रूर होनी चाहिए। जैसे सर एक छोटा सा एग्जांपल अगर आप मुझे थोड़ा सा समय देंगे तो मैं आपको बताऊँगा ज़रूर।
जी बताएँ।
सर जैसे ये अभी हमने ये ये गोभी की खेती है सर, अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा और अर्ली लगा के इसी गन्ने के साथ सर ये निकल जाएगी। नवंबर नवंबर दिसंबर तक ये सर निकल जाती। और अगर मुझे अपनी और इसी खेत में इनकम बढ़ानी होती तो सर मुझे क्या चाहिए इसमें आ, इसका रोटावेटर, एक छोटा ट्रैक्टर, जिससे कि मैं इसी की गन्ने के साथ इसकी बुहाई करने के बाद इसमें सर अगर छोटा सीडर, गेहूँ का छोटा सीडर अवेलेबल है तो उससे हम इसमें गेहूँ की बिजाई कर सकते हैं सर साथ साथ। तो ये डबल इनकम, यानी कि एक खेत से हम हमने गोभी की फ़सल भी ले ली सर, गन्ने की फ़सल भी हमारी तैयार हो रही है और सर हम गेहूँ की फ़सल भी ले लेंगे। तो सर ये ये मेरी रिक्वेस्ट है कि ट्रेंच विधि के गन्ने के लिए जितनी से ज़्यादा से ज़्यादा मशीनरी अवेलेबल हो जाए वो सर आप ज़रूर करिएगा।
Thank you.
दूसरा सर एक चीज और है, जैसे अभी सर ने बताया था कि भाई पेस्टिसाइड्स का कंट्रोल हमारी भूमि की जो उर्वरक शक्ति है वो कम होती जा रही है, ये बात बिल्कुल सही है। पर सर इसके लिए ना हमें एक चीज की जरूरत है, वो हमें विभाग से पूरा सपोर्ट चाहिए सर उस चीज के लिए लेके, क्योंकि अगर हम जाते हैं पेस्टिसाइड की दुकान पे तो वो उनकी कीमतें इतनी बढ़ चुकी हैं सर आज के टाइम में, तो जो हमारी लागत है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है खेती के मसले में। और अगर जो हमें ऑर्गेनिक, जैसे अभी आज की डेट में क्या है कि सर जैसे हमें कुछ उर्वरक हैं, कुछ दवाइयां हैं जो हमें गोदाम पे उपलब्ध हैं, सोसाइटी के जो गोदाम है उस पे उपलब्ध है, तो साथ में उन दवाइयों के सर जैसे जैविक खाद है, जैविक दवाइयां हैं, और उसमें जैसे स्टार्टिंग में कुछ बीमारियां आती हैं तो उसके लिए प्रॉपर अगर जैविक दवाइयां हमें गोदाम पे उपलब्ध हो जाए सर, तो ये बहुत बहुत बड़ा एक किसानों के लिए हितकारी होगा ये सबके लिए, जिससे कि हमारी जमीन की उर्वरक शक्ति भी बच जाएगी सर और हमारी पैदावार भी बढ़ जाएगी सर। और जो अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है, मोदी जी ने भी कहा है कि हम किसान की इनकम डबल कर सकती हैं, वो सर कहने से नहीं, हमें भी थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी सर, वो पॉसिबल है खेती के अंदर। क्योंकि सर एक कहावत है खेती की, हम एक दाना डालेंगे तो वो सौ दाने उगा के देगी धरती माता हमें। तो ऐसा नहीं है कि गन्ने की खेती या खेती कोई भी है वो घाटे का सौदा नहीं, उसे हमें सर थोड़ा सा तौर तरीके बदलाव जरूरी होगा करना, जिससे कि हम इसे अपना फायदे की तरफ लेके चल सकें।
Thank you Amit ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद sir.
इस के साथ साथ ही आपने अपनी।
ये ये आपका प्रयास बहुत अच्छा लगा और मुझे आशा है कि और किसान भाई भी इससे सीख लेंगे और उनका भी मनोबल बढ़ेगा। इतना सुंदर सुंदर गोभी की खेत तो मैंने पहली बार देखा हूँ। बहुत ही सुंदर आपका मेहनत और रंग लाया है प्रयास आपका। चलिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत बधाई।
Thank you sir, thank.